नमस्कार, आपको भी नमस्कार है और आप सबको भी नमस्कार है। और नमस्कार के साथ अब हम संतों को याद करते हैं, गुरुजनों को याद करते हैं, स्वामी विवेकानंद को याद करते हुए स्वामी श्री ईश्वरानंद गिरी जी महाराज द्वारा हर दिन के लिए जो प्रेरक चिंतन Saptaah Samvit में दिया गया, शास्त्री जगदीश त्रिपाठी जी के साथ उसकी तरफ बढ़ रहा हूं मैं। रविवार के दिन का चिंतन है, दिनकर के स्मरण से प्रतिदिन को प्रारंभ करें। आज के दिन रवि का विशेष प्रभाव है। वो केवल प्रभाकर ही नहीं, धरा की सभी ऊर्जाओं का एकमात्र स्रोत भी है। उस स्रोत के साथ शुभ्र भाव से जुड़ने से शक्तिमान बन जाओगे। शास्त्री जी आगे लिखा है, तुम्हारे नेत्रों में असाधारण सूक्ष्म भाव प्रतिफलित होगी। सबको दिव्य दृष्टि से देखो, जीवन दिव्य बनेगा, तुम अकाट्य बनोगे। अदिति प्रसाद से तुम टूटे हुए दिलों को भी जोड़ सकोगे। तो इस चिंतन को थोड़ा आपके साथ समझा जाए, अंतिम पंक्ति लेकर, अदिति प्रसाद से तुम टूटे हुए दिलों को भी जोड़ सकोगे। क्या अर्थ इसका लेते हैं आप?
मैं ऐसी अर्थ ले लेता हूँ कि मैं और आप और भगवान आदित्य एक साथ जुड़े हुए हैं। मेरे हृदय की धड़कन का जो मूल स्रोत है वो भगवान भास्कर हैं। वो हैं इसलिए मैं हूँ, और वो हैं इसलिए आप हैं।
हम्म।
तो ऐसे समझना चाहिए कि जैसे दो फोन हैं और वो वाला आपका फोन और मेरा फोन दोनों एक सैटेलाइट से जुड़े हैं और उसके कारण वह भी चलता है और यह भी चलता है। इसी तरह हम समस्त सारी सृष्टि का जो भी जीवन है वो सब भगवान भास्कर से ही संचालित है और उनसे ही जुड़ा है।
हम्म।
इसलिए उनके प्रसाद से हम हृदयों को जोड़ सकें। हम ये समझ करके, समझना ही नहीं है, हमें ये मानना है कि हम सब का जो मालिक है, जो हम सबको ऊर्जा देने वाला है, वो एक है और वह वही है भुवन भास्कर। तो हम सब इसलिए एक के साथ जुड़ें और हम सब एक हैं, ऐसा।
ये एकत्व की बात को लेते हुए जो आवाहन Mantra है सूर्य भगवान का, उसका मैं उच्चारण करूं, फिर आप नाम स्मरण की तरफ आप ले जाएं। ओम आकृष्णेन रजसा वर्तमानो निवेशयन्मृतं मर्त्यच्च हिरण्ययेन सविता रथेन देवो याति भुवनानि पश्यन्।
ॐ विकर्तनो विवस्वांश्च मार्तण्डो भास्करो रविः। लोकप्रकाशकः श्रीमान् लोकचक्षुर्ग्रहेश्वरः। लोकसाक्षी त्रिलोकेशः कर्ता हर्ता रविर्ग्रहः। तपनः पवनश्चैव शुचिः सप्ताश्ववाहनः। शुभदः कामदः पुण्यो वरेण्यो लोकपावनः। शुभगो निर्भगो भानुः शुभाशुभनिदर्शनः। गभस्तिहस्तो ब्रह्मण्यः सर्वदेव नमस्कृतः।
सर्वदेव नमस्कृतः। और प्रार्थना है, ओम पद्मासनः पद्मकरो द्विबाहुः पद्मद्युतिः सप्ततुरंगवाहः दिवाकरो लोकगुरुः किरीटी मयि प्रसादं विदधातु देवः।
पद्मासन पर विराजित दोनों करों में पद्म पुष्प लिए जन जीवन को जलज की तरह खिलाने वाले भुवन भास्कर समस्त लोक के गुरु हैं। सप्ताश्वों के रथ पर आरूढ़ भगवान सूर्य मुझ पर प्रसन्न हो। हे सहस्रांशु, मेरी प्रतिभा को सर्वती स्तोमुखी करें। ओम ह्रीं घृणि सूर्य आदित्य श्रीम।
ओम ह्रीं घृणिः सूर्य आदित्य श्रीम। ओम ह्रीं घृणिः सूर्य आदित्य श्रीम। तो रविवार और सूर्य भगवान के जो अनेकों नाम हैं उनमें भास्कर भी है तो दिनकर भी है, और दिन को वो करने वाले हैं, उनका स्मरण करते हुए वो जो ऊर्जा दे रहे हैं उसके प्रति हम सजग हों। और कोई विशेष बात जो आप इस संदर्भ में सूर्य भगवान के स्मरण के साथ हम तक पहुंचाना चाहें।
तो यह जो विषय है बहुत बहुत विस्तृत विषय है, पर संक्षेप में एक और Mantra की एक ऋचा को यहाँ पे उद्धृत करना चाहूँगा। सूर्य आत्मा जगतस्थुखश्च।
इसका अभिप्राय है कि सूर्य सारे जगत की आत्मा है। इसको यूं समझना है हम सबको, हमारे जीवन में, हमारे शरीर में जैसे महत्वपूर्ण जो अंग है वह है हृदय। यदि हृदय की गति, हृदय बंद हो जाए, धड़कना बंद हो जाए, तो हमारी आंख, कान, नाक, समस्त इंद्रियां, सारा जीवन एक सेकंड में समाप्त। मतलब हृदय के सिवाय जीवन की कल्पना हो ही नहीं सकती। तो हमारे शरीर में अब इसी तरह अगर हम देखें कि ब्रह्मांड एक पूरा शरीर है, तो इस ब्रह्मांड रूपी संपूर्ण भुवन रूपी शरीर की जो आत्मा है वो भास्कर है, वो भगवान सूर्य है। सूर्य आत्मा जगतस्थुखश्च। तो यदि भुवन भास्कर की अनुपस्थिति हो जाए या वो ना हो, कल्पना भी जीवन की नहीं हो सकती।
कल्पना भी नहीं की जा सकती।
और इसलिए हमारे वैदिक ऋषियों ने हमारी सनातन संस्कृति में यह कहा कि प्रातः उठ करके भगवान भुवन भास्कर को नमस्कार करें, प्रणाम करें, क्योंकि वही जीवन का मूल आधार है। न सिर्फ जीवन का, हमारे जीवन के लिए मैं अगर समय हो तो एक और थोड़ा समय लूं।
जी।
हम एक प्रार्थना करते हैं, त्वमेव माता पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव सर्वम मम देव देव। अब देखेंगे कि भुवन भास्कर भगवान सूर्य हमें जीवन तो प्रतिक्षण दे ही रहे हैं। हमारे हृदय की धड़कन भगवान सूर्य के कारण ही है, वह है प्रज्वलित गगन में सुदूर, तो हमारा हृदय धड़क रहा है, और यदि वो ना हो तो हमारी धड़कन बंद। उसके साथ साथ जीवन को देते हुए जीवन के और जो विषय हैं, जैसे हमारे लिए भोजन, जैसे एक पिता अपने बच्चों को घर में रख करके बाहर जाता है, धन कमाता है, उनके लिए भोजन की व्यवस्था करता है, वैसे ही भुवन भास्कर हमने जो आज भोजन ग्रहण किया है वह भी उनकी रश्मियों के द्वारा, पृथ्वी माता के द्वारा वनस्पति से प्रकट हुआ। तो भुवन भास्कर की रश्मियों से हमारे लिए कहीं भोजन तैयार हो रहा है, कहीं गाय के लिए घास तैयार हो रही, कहीं तो जो कुछ भी हम, तो इस तरह से पिता के रूप में भी, माता के रूप में भी, विधाता के रूप में भी भगवान हमारा संपूर्ण रूप से चारों तरफ से हमारा संवर्धन करते हैं, हमें जीवन दिए जाते हैं। इसलिए हम सब, मैं ये मानता हूं कि यदि जीव मात्र, न सिर्फ इसलिए कि हम वैदिक सनातन धर्मावलंबी, कोई भी धर्म का अवलंबी व्यक्ति है, लेकिन वह भुवन भास्कर के सिवाय जीवित हो कैसे सकता है। इसलिए प्रत्येक जीव मात्र का और मानव मात्र का तो ये कर्तव्य होता ही है कि हम भगवान भुवन भास्कर के प्रति कृतज्ञ हों, उन्हें वंदन करें, अभिनंदन करें और उनकी कृपा से हमारा जीवन चल ही रहा है और आगे भी आनंदमय चलता रहे। तो भुवन भास्कर को ओम भास्कराय नमः, प्रभाकराय नमः, दिवाकराय नमः।
बहुत बहुत धन्यवाद शास्त्री जी। अनुशासन भी सिखाते हैं भुवन भास्कर जो हैं हमारे, और उनकी जो ओजस्विता है वो हमारे जीवन में उनकी कृपा से प्रकट हो और हम उस तरफ सजग रहें, ऐसी प्रार्थना और मंगल कामना के साथ आपका आभार, आप सबका आभार, मंगल कामना।